हेलो एवरीवन, आज हम लोग एमएससी Chemistry में फ्री रेडिकल रिएक्शन के अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन डिस्कस करने जा रहे हैं, that is called Hunsdiecker reaction. ठीक है, तो Hunsdiecker Reaction क्या होती है पहले ये देखते हैं, उसके बाद जो भी मैकेनिज्म इसमें इन्वॉल्व होती है उसको भी हम लोग डिस्कस कर लेंगे। तो देखो Hunsdiecker Reaction में क्या होता है, हमको हमारे पास एक सिल्वर फैटी सिल्वर सॉल्ट होता है फैटी एसिड का, उसको हम लोग हीट उसको हमने हीट करना पड़ता है कार्बन टेट्राक्लोराइड के प्रेजेंस में, या तो क्लोरीन के साथ करेंगे या तो ब्रोमीन के साथ करेंगे। ठीक है, जिससे क्या बन जाता है यहाँ पर एल्काइल क्लोराइड या ब्रोमाइड बन जाता है। यहाँ पर अगर आपने बी आर टू लिया है तो एल्काइल ब्रोमाइड बनेगा, अगर यहाँ पर आपने क्लोराइड लिया है तो क्या बनेगा, एल्काइल क्लोराइड बनेगा। ठीक है, तो सिंपली होता क्या है, देखो ए जी एक यहाँ से B R, A G B R बाहर चले जाता है और यहाँ से एक सी ओ टू बाहर चले जाता है। ठीक है, और जो बी आर यहाँ पर बचा वो एल्काइल ग्रुप के साथ जुड़ जाता है, तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, एल्काइल क्लोराइड और ब्रोमाइड बन जाएगा। ठीक है, अगर यहाँ पर आप लोग एराइल सॉल्ट मतलब इसकी जगह आर की जगह आपने कोई एराइल ग्रुप ले लिया, कोई एरोमेटिक कंपाउंड जैसा ले लिया, तो यहाँ पर क्या बन जाएगा हमारा, यहाँ पर बन जाएगा हमारा एराइल क्लोराइड या ब्रोमाइड। कहने का मतलब कि ब्रोमोबेंजीन या क्लोरोबेंजीन भी यहाँ पर बन सकता है। ठीक है, तो देखो इसकी मैकेनिज्म कैसी होती है, पहले इसको देख लेते हैं। तो इसमें क्या क्या है, सिंपली हम लोग पहला स्टेप क्या होता है, इसमें होता है इनिशिएशन स्टेप, ये वाला स्टेप होता है इनिशिएशन। ठीक है, इनिशिएशन स्टेप होता है कौन सा वाला, सेकंड वाला स्टेप इनिशिएशन होता है, और थर्ड फोर्थ वाला स्टेप प्रोपागेशन होता है। इनिशिएशन स्टेप में क्या होता है, उससे पहले हम लोग एक चीज़ और देखते हैं। सबसे पहले हमने क्या करा, ये ले लिया आर सी ओ ए जी ले लिया पहले स्टेप में, उसके साथ हमने बी आर टू की रिएक्शन करा दी, तो यहाँ से क्या बन जाएगा, ए जी बी आर बाहर चला जाएगा और ए जी की जगह एक बी आर आ जाएगा। ठीक है, अब जो ये बना है, ये हमारे पास जो कंपाउंड बना है, इसी का क्या करना है हमको, इनिशिएशन मतलब इसी से हमको फ्री रेडिकल जनरेट करना है। इनिशिएशन स्टेप में होता क्या है, इनिशिएशन स्टेप में क्या होता है कि फ्री रेडिकल जो हमको रिएक्ट, हमको रिएक्शन के लिए चाहिए होते हैं वो फ्री रेडिकल इस वाले स्टेप में बन जाते हैं। तो कैसे बनेगा देखते हैं। यहाँ पर क्या होगा, क्योंकि होमोलाइटिक क्लीवेज से फ्री रेडिकल बनते हैं, तो एक बॉन्ड यहाँ को ब्रेक होगा, सॉरी एक इलेक्ट्रॉन इधर को जाएगा और एक इलेक्ट्रॉन इधर को जाएगा, जिससे क्या होगा ऊपर नेगेटिव आ जाएगा और बी आर पर फ्री रेडिकल आ जाएगा। ठीक है, तो ये है इनिशिएशन स्टेप, फ्री रेडिकल बन गया, हमको इसकी ज़रूरत थी ना। अब दूसरा स्टेप क्या होगा, सॉरी थर्ड स्टेप क्या होगा, वो होगा प्रोपागेशन। प्रोपागेशन स्टेप में क्या होता है, जो फ्री रेडिकल बन जाता है ना ये फर्स्ट स्टेप में, वो किसी दूसरे के साथ रिएक्शन करेगा और किसी दूसरे को क्या बना देगा, वो फ्री रेडिकल बना देगा। ठीक है, तो देखो ये बन गया। अब इसको लाओ यहाँ पर, तो इसमें क्या होता है कि जो ये वाला बॉन्ड है ये भी होमोलाइटिक क्लीवेज होता है, तो एक इलेक्ट्रॉन उसका यहाँ पर आ जाता है और इसका एक इलेक्ट्रॉन ऑलरेडी यहाँ पर है, तो एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से आया, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से आया, तो दो इलेक्ट्रॉन आ गए, तो दो इलेक्ट्रॉन से एक बॉन्ड और बन जाएगा, तो क्या बन जाता है, सी ओ टू बाहर निकल जाता है और ये एक इलेक्ट्रॉन इस आर के पास चल जाता है। ठीक है, अब जो लास्ट स्टेप होता है मतलब प्रोपागेशन का स्टेप ये है वो भी, इसमें क्या होता है कि जो ये फ्री रेडिकल बना ये किसी और के साथ रिएक्शन करेगा और किसी दूसरे को फ्री रेडिकल बना देगा। तो प्रोपागेशन स्टेप में एक फ्री रेडिकल से दूसरा फ्री रेडिकल, दूसरा से तीसरा फ्री रेडिकल, मतलब बहुत ज़्यादा यहाँ पर फ्री रेडिकल जनरेट हो जाते हैं। तो अब ये जो फ्री रेडिकल है इसके साथ रिएक्शन करेगा, ठीक है, किसके साथ, इसके साथ दोबारा से, तो यहाँ पर भी वही होगा, देखो यहाँ पर भी क्या हो जाएगा हमारा, यहाँ से ये बॉन्ड ऐसे ब्रेक होगा, ये वाला बॉन्ड यहाँ से ब्रेक होगा, ठीक है। तो एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से और एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से, ये तो क्या बनाएँगे, एक बॉन्ड बनाएँगे, आर बी आर बन जाएगा और यहाँ पर से आर सी ओ रेडिकल बन जाएगा, ठीक है। उसके बाद ये तो सिंपल से इसके कुछ एग्जांपल्स भी दे रखे हैं यहाँ पर, तो ये बहुत सिंपल है, आपको पता है कि होने वाला क्या है इसकी जगह में, इसकी जगह में बी आर आ जाएगा बस, इसकी जगह में क्या आ जाएगा, बी आर आ जाएगा, ये शॉर्ट है। तो ये है हमारी क्या है, Hunsdiecker Reaction.